हालो फ्रेंड्स मैं से शब्बिर हुसेन and you are watching Physiotalk दोस्तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं थॉमस टेस्ट के बारे में थॉमस टेस्ट से हमें पता क्या चलता है थॉमस टेस्ट से किन मसल्स की ट्नाइटनेस को आप पता कर सकते हैं थॉमस टेस्ट को आप बेसिकली करेंगे कैसे तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को दोस्तो थॉमस टेस्ट के एम की अगर हम बात करें थॉमस टेस्ट करने से हमें पता ये चलता है कि जो हमारे हिप फ्लेक्सर्स हैं उन muscles के अंदर कितनी tightness है जो muscles हमारे hip joint को flex करवाती है उनकी tightness को पता करने के लिए हम use करते हैं Thomas test का अब बात करते हैं कि Thomas test किया कैसे जाएगा इसके अंदर आप सबसे पहले patient को supine line position में लेटाएंगे उसके बाद patient का जो unaffected limb है उसको आप manually flex करने के लिए बोलेंगे knee और hip joint से chest तक आप उसके knee और hip joint को flex करवाएंगे for example आपको right side के hip joint के flexor muscles की testing करने कि उसमें tightness है या नहीं है तो आप patient को supine line लेटाएंगे और उस patient के left leg को आप knee से और hip से flex करेंगे जितना हो सकता है chest तक और फिर therapist क्या करेगा कि उसका जो straight leg है जो आपका opposite limb है जो affected limb है वो straight रहेगा couch के उपर तो उसमें किसी तरीके का flexion हो रहा है या नहीं हो रहा hip joint पे वो हमें देखना होगा तो आप पहले patient को supine line position में लेटाएंगे उसके बाद जो उसका unaffected limb है उसको आप knee और hip से chest तक flex करने के लिए कहेंगे और जो उसका opposite limb है जो की couch पर straight है उसको आपको observe करना होगा कि वो limb के अंदर patient उसको straight रख पा रहा है या नहीं रख पा रहा है या वो चीज उसका जो opposite limb है उसके hip joint में flexion आ रहा है या नहीं आ रहा है अगर उसके hip joint में जो affected limb है उसके जो straight है couch के उपर उसके उपर अगर flexion हो रहा है hip joint के उपर flexion आपको देखने को मिलता है तो इसका मतलब है कि ये thomas test positive है और उस patient को hip flexor muscle के अंदर tightness है तो दोस्तो इस तरीके से आप thomas test के जरीए से hip flexor muscles की tightness का पता लगा सकते हैं तो दोस्तो उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो like, share and subscribe करना ना भूले Thank you for watching Physio Talk